ब्लैक होल के अंदर क्या है? ब्लैक होल के अंदर अंधिरा होता है और वहां बहुत ज्यादा गुरुत्वा कर्शन बल होता है ब्लैक होल के अंदर जाने के बारे में कुछ खास बाते हैं ब्लैक होल पदार्थ का एक बहुत सघन पॉकेट होता है ब्लैक होल में गुरुत्वा कर्शन इतना ज्यादा होता है कि कोई भी चीज चाहे वह प्रकाश हो या कोई कण उससे बच नहीं पाती ब्लैक होल में भौतिकी के नियम लागू नहीं होते ब्लैक होल में जाने के बाद गुरुत्वा कर्शन शरीर को चारों तरफ से खीचने लगता है और उसे लाखों टुकडों में बाट देता है इसे स्पेगेटिफिकेशन कहते हैं ब्लैक होल की बाउंडरी को इवेंट होरिजन कहां जाता है यह एक ऐसा स्थान होता है जहां से प्रकाश भी बाहर नहीं निकल सकता ब्लैक होल को प्रत्यक्ष रूप से देखना असंभव है ब्लैक होल का निर्माण किसी विशाल तारे के जीवन के अंत में होता है ब्लैक होल ब्रह्माण्ड का एक ऐसा क्षेत्र है जहां सिर्फ और सिर्फ अंधकार होता है यहां गुरुत्वाकर्शन इतना मजबूत होता है कि कोई भी कन या यहां तक की विद्युत चुम्ब की अविकिरन जैसे प्रकाश भी इससे बच नहीं सकता है ब्लैक होल तमाम चीजों को अपने में समा लेता है ब्लैक होल तमाम चीजों को अपने में सकता है